दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है desh rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana में vidhan sabha chunav है और vidhan sabha chunav को लेकर के तमाम सरगर्मियां जोरों पर हैं। अगर जब चुनाव की बात आती है तो सबसे पहले बात आती है भारतीय जनता पार्टी की, क्योंकि वो केंद्र की सरकार में और प्रदेश की सरकार में दोनों जगह सत्ता में है। और जब भारतीय जनता पार्टी की बात आती है तो लोगों के बीच चर्चा ये चलती है कि भारतीय जनता पार्टी नए नए फॉर्मूले अपनाने के लिए, नए नए प्रयोग करने के लिए मानी जाती है भारतीय जनता पार्टी राजनीति के अंदर। चाहे वो राजस्थान का चुनाव हो, चाहे वो मध्य प्रदेश का चुनाव जो vidhan sabha के चुनाव हुए लोकसभा चुनाव से ठीक पहले, और फिर चाहे वो लोकसभा के चुनाव हुए, विधानसभाओं के चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी ने कई सांसदों को विधायक का टिकट दे दिया था और लोकसभा चुनाव में कई विधायकों को सांसद का टिकट दिया गया। यानी कि अलग अलग प्रकार के प्रयोग होते हैं और राजनीति के अंदर प्रयोग किए भी जाते हैं। जब Haryana Vidhan sabha chunav की बात चल रही है तो फिर ये बात भी चर्चाओं में है, क्या haryana में भी बीजेपी कोई प्रयोग करेगी? राजनीतिक गलियारों में बड़ी चर्चा ये रही है कि क्या haryana से भी किसी सांसद को भारतीय जनता पार्टी क्या vidhan sabha का नुमाइंदा बना करके vidhan sabha का चुनाव का प्रतिनिधि या कैंडिडेट बनाकर मैदान में भेज सकती है। हमने सारे बात को लेकर के भाजपा के कई बड़े छोटे तमाम नेताओं से और या फिर जो पॉलिटिकल एनालाइज करते हैं उन लोगों से बातचीत की, और उस बातचीत का निष्कर्ष ये है कि haryana के अंदर भारतीय जनता पार्टी इस प्रकार का कोई प्रयोग नहीं करेगी। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि haryana के अंदर इस समय भारतीय जनता पार्टी के पांच लोकसभा और पांच राज्यसभा के सदस्य हैं, यानी कि दस सांसद हैं haryana से। haryana में दस लोकसभा और पांच राज्यसभा की सीटें हैं। पांचों राज्यसभा की सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का कब्जा है। भाजपा के समर्थक या भाजपा के चुने हुए नुमाइंदे यहाँ पर सांसद हैं, राज्यसभा के सदस्य हैं। और अगर लोकसभा की बात आती है तो अभी हाल ही में, अब से चार महीने पहले तक, तीन महीने पहले तक haryana के दस के दस सांसद लोकसभा के भाजपा के थे। लेकिन चार जून को जो परिणाम आया था, चार जून को जो लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आया था, उसमें भारतीय जनता पार्टी के पांच सांसद चुनाव हार गए थे, यानी कि पांच रह गए थे। अब इस समय अगर जो बात मैंने आपको बताया तो पांच लोकसभा और पांच राज्यसभा के सदस्य भारतीय जनता पार्टी के हैं।
जो लोकसभा के सांसद बीजेपी के हैं उनमें मनोहर लाल खट्टर, कृष्णपाल गुर्जर और राव इंद्रजीत सिंह, ये तीनों केंद्र सरकार में वजीर भी हैं। इनके अलावा दो सांसद और हैं, नवीन जिंदल और चौधरी धर्मवीर सिंह, ये पांच लोकसभा सदस्य हैं। और जो राज्यसभा के पांच सदस्य हैं उनमें अभी हाल ही में परसों निर्वाचित हुई किरण चौधरी, जो तोशाम की विधायक भी थीं, कांग्रेस से आई दो महीने पहले, कांग्रेस में आकर, कांग्रेस से आई भाजपा में दो महीने पहले, भाजपा ने उनको राज्यसभा कैंडिडेट बनाया और निर्विरोध चुनाव जीत गई। इनसे पहले चार सांसद भारतीय जनता पार्टी के पहले से ही हैं, जिनमें से तीन भाजपा के सिंबल पर जीते थे और एक निर्दलीय बने थे। जो निर्दलीय बने थे वो भी भाजपा के साथ हैं। और कुल मिलाकर जो पांच राज्यसभा सदस्य हैं वो किरण चौधरी मैंने आपको बताया, दूसरे सुभाष बराला हैं, तीसरे किशन लाल पंवार हैं, चौथे रामचंद्र जांगड़ा है और पांचवें कार्तिकेय शर्मा हैं। कार्तिकेय शर्मा निर्दलीय चुनाव लड़े थे। पूर्व मंत्री विनोद शर्मा, भारत सरकार के पूर्व मंत्री रहे विनोद शर्मा, उनके बेटे हैं कार्तिकेय, और इंडिपेंडेंट चुनाव में जीते थे लेकिन साथ में भाजपा के हैं। अब बात आ जाती है कि इन 10 सांसदों में से 5 लोकसभा और 5 राज्यसभा, जो मैं आपको बता रहा था कि क्या भारतीय जनता पार्टी कोई प्रयोग करने जा रही है, तो मैं आपको बता दूं कि भाजपा हरियाणा में कोई प्रयोग नहीं करने जा रही। ये जरूर है कि जो लोकसभा के सदस्य हैं या राज्यसभा के सदस्य हैं, इनके नज़दीकी परिजनों स्वजनों को जरूर विधानसभा चुनाव में उतारा जा सकता है और उतारा जा भी रहा है। लोकसभा के तो चार सांसद जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है लोकसभा के, पांच में से चार आप बिल्कुल कंफर्म कर लें कि उनके स्वजनों को, परिजनों को टिकट मिल रहा है। विधानसभा चुनाव में आपको दिखाई देंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये जरूर बता दूं कि आखिर भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में किसी प्रयोग के मूड में क्यों नहीं है। चार जून को हरियाणा में लोकसभा का चुनाव का परिणाम आया था, पूरे देश में आया था, और हरियाणा के अंदर जो चुनाव परिणाम आया उसके अंदर भाजपा पांच सीटें हार गई, पांच सांसद जीते। और अगर देश की बात करें तो देश के अंदर भारतीय जनता पार्टी जो 2014 और 2019 में अपने बलबूते पर पूर्ण बहुमत की सरकार में थी, लेकिन 2024 में भाजपा अपने बूते पर 241 सांसद ले पाई। यानी कि अगर किसी सांसद को अब लोकसभा के सदस्य को चुनाव मैदान में उतारा जाए, वो विधायक बन जाए और उनको अगर लोकसभा से इस्तीफा देना पड़े तो भाजपा की ताकत घट भी सकती है। बड़ी बात यह भी होगी कि वो उस सीट पर जहां से सांसद को विधायक बना जाए, अगर वो सांसद फिर ना मिला तो फिर दिक्कत होगी। और यही स्थिति कुछ राज्यसभा को लेकर भी है। राज्यसभा के अंदर अभी हाल ही में जो 11 सांसद बने राज्यसभा के कल तक, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी की ताकत राज्यसभा में ठीक ठाक हो गई, बहुमत तक पहुंच गई। लेकिन अगर किसी राज्यसभा के मेंबर को विधायक बनवा दिया तो फिर वहां भी दिक्कत होगी।
इस लिहाज से haryana के अंदर भारतीय जनता पार्टी किसी सांसद को, चाहे वो लोकसभा के मेंबर हैं चाहे वो राज्यसभा के मेंबर हैं, उनको विधानसभा का चुनाव लड़ाकर कोई रिस्क लेना नहीं चाहेगी। अगर अब आगे बात ये कर लें तो इसका विकल्प क्या? अगर सांसद को चुनाव नहीं लड़वाया जाए तो फिर क्या किया जाए? तो इसका बड़ा सीधा जवाब है कि परिवारवाद की बात करने वाली भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव में समझौते के मूड में भी है। haryana के अंदर चार सांसदों के परिजनों स्वजनों को लगभग कंफर्म है कि उनको विधानसभा का चुनाव लड़ाया जा रहा है। लोकसभा के जो चार मेंबर हैं उनमें से मनोहर लाल जी तो अविवाहित हैं, उनकी तो कोई संतान है नहीं। बाकी के जो चार सांसद हैं, कृष्णपाल गुर्जर के बेटे का विधानसभा चुनाव लड़ना अब की बार कंफर्म बताया जा रहा है कि पार्टी उनको टिकट देने जा रही है। वो तिगांव से कैंडिडेट होंगे या एनआईटी से कैंडिडेट होंगे, फरीदाबाद छियासी से, देखना सिर्फ ये है। दूसरे जो नेता हैं चौधरी धर्मवीर जो सांसद हैं, उनके बेटे मोहित का चुनाव लड़ना तय है। बताया जा रहा है कि चरखी दादरी से पार्टी उनको कैंडिडेट बनाने जा रही है। अगले जो सांसद हैं, तीसरे सांसद में अगर आपसे कहूं कि जिनके परिवार को टिकट मिल सकता है तो नवीन जिंदल हैं, कुरुक्षेत्र के सांसद। नवीन जिंदल की माताजी सावित्री जिंदल को हिसार से विधानसभा का चुनाव लड़ाया जाना लगभग तय माना जा रहा है, कंफर्म बताया जा रहा है। और अगर जो चौथे सांसद हैं जिनके परिवार से चुनाव लड़ाया जा सकता है तो राव इंद्रजीत सिंह की बेटी आरती राव का कोसली विधानसभा चुनाव से लड़ना लगभग लगभग तय माना जा रहा है। तो यानी कि चार सांसद, मनोहर लाल जी अविवाहित हैं, मैंने पहले ही बताया आपको, लोकसभा के चार मेंबरों के परिवारजनों को टिकट देकर भाजपा चुनाव मैदान में उतार देगी। और अगर राज्यसभा मेंबर्स की आपसे बात करें कि क्या उनमें कुछ हो सकता है, तो किरण चौधरी की बेटी श्रुति को चुनाव लड़ाया जा रहा है तो शाम से। जो बाकी के सांसद हैं, सुभाष बराला हैं या किशन लाल पंवार, किशन लाल पंवार के परिवार से भी चर्चा है कि उनके परिवार से किसी को चुनाव मैदान में उतारा जा सकता है। तो बाकी के जो पांच लोकसभा मेंबर और पांच राज्यसभा मेंबर, यानी कि इन दस के दस सांसदों को विधानसभा चुनाव मैदान में उतारने का भाजपा कोई जोखिम लेने नहीं जा रही, किसी प्रकार का प्रयोग haryana में नहीं होने जा रहा। आप हमारी बात से कितने सहमत हैं? क्या भाजपा haryana के विधानसभा चुनाव में अपने किसी सांसद को चुनाव मैदान में उतार सकती है? क्या आपको क्या लगता है कि परिवारवाद की जो बात पहले थी, भाजपा उसको भूल करके और सांसदों को उनके बेटों, परिजनों, स्वजनों को जिताने की जिम्मेदारी सौंप करके वहाँ निश्चिंत हो जाना चाहेगी? और आपको क्या लगता है कि क्या haryana में अब की बार भी भारतीय जनता पार्टी सत्ता की हैट्रिक मार सकती है? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें desh rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें desh rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।